हम अफे नवस्कार दोस्तों मेरे चैनल पर अपका स्वागत धाथ है इस वीडियो में आप देखेंगे कि एक मल्टी मीटर से बैके को कैसे चीक किया जाता है तो चलिए जट से बैकरी चेक करके हम आपको दिखातेगे ने कि कैसे चैक किया जाता है तो सबसे पहले हम आपको एक पहले मल्टी मीटर के बारे में कुछ बता दें मार्केट से एक मल्टी मीटर आपको लेना होगा जो कि कुछ इस तरह का दिलेगा ये आपको मार्केट में देड़ सो से दो सो के रिज़ मिल जाएगा और इस multimeter में आपको दो wire मिलेगा और एक यह meter मिलेगा इस meter में कुछ समझना आपको होगा कि यह जो है आपका यहाँ पर एक arrow का निसान बना हुआ है इस arrow के निसान को अगर बैटरी जब चेक करना होता है तो बैटरी जो होती है जाज़तर बैटरी या 12V होती है तो इसको 20V की range में set करना होगा और इन दोनों wire को जो common point है यहाँ पर जो दिख रहा आपको रखेंगे कि दोनों 12 बाटरी को हम हम इस डीजिटल मेंटर से चेक करेंगे कि बैटरी का वोल्टेज क्या है डिश्चार्ज है यद्ध खराब है तो इस बैटरी जितनी भी बैटरी होती है चेक करने से पहले इसको चार्ज करना पड़ता है चार्ज कराएं उसके बाद ही चेक करें नहीं तो इस बोल्ट मीटर जो है डिजिटल बोल्ट मीटर है या वोल्टेज के ओल बैटरी का मेजर करता है और इस voltage के आधार पर आप सारी बैटरियों को खराब नहीं कर सकते तो हम इस volt meter से चेक करते हैं कि आपकी बैटरी चार्ज है या नहीं है पहले तो हम इस volt meter को जो arrow है 20 के सामने set करेंगे और जो है यहाँ पे यह negative wire है जो कि इसके negative पे और यह positive wire इसके positive पे चेक करेंगे आप देख पा रहे होंगे कि बैटरी का voltage जो है 12.25 volt आ रहा है और इस बैटरी का voltage जब हम चेक कर रहा है इसमें 2.97 आ रहा है यह बैटरी चार्ज होने के बाद भी 2.97 है इसका मतलब यह बैटरी खराब है और इस इस बैटरी का voltage प्रोपर है यह बैटरी ओके है तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें थेने बाद का अगला करें धन्यवाद बैटरी खारी बैटरी का प्रोपर है झाल वीडियो के अटर बाद चैनल को सब्सक्राइब के बिए लाद भीडियो को